नमस्कार दर्शकों, लोकमंच इस कार्यक्रम में आप सभी का स्वागत है। जी हाँ, गर्मी की छुट्टियाँ शुरू हो गई हैं, तो जहाँ कुछ बच्चे खेल कूद और मस्ती में लगे हैं, वहीं कुछ बच्चे अपनी हॉबी क्लासेस को कंटिन्यू कर रहे हैं और कुछ बच्चे जो टेंथ क्लास के हैं वो ये सोच रहे हैं शायद कि उन्हें कौन सा सब्जेक्ट चूज़ करना है। तो जो बच्चे कॉमर्स लेने के बारे में सोच रहे हैं, आज हम अपने कार्यक्रम में इसी विषय पर बात करने वाले हैं। जी हाँ, कॉमर्स से जुड़ी सारी जानकारियाँ आज हम अपने कार्यक्रम के द्वारा आप तक पहुंचाएँगे, जिसके लिए आज हमने अपने स्टूडियो में आमंत्रित किया है जाने माने कॉमर्स के लेक्चरर मुन्ना प्रसाद खैरवार जी को। तो सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस कार्यक्रम में।
नमस्कार।
और सबसे पहले हमारे दर्शक ये जानना चाहेंगे कि कॉमर्स क्या फील्ड है?
कॉमर्स फील्ड एक ऐसा फील्ड है जिसमें कि व्यापार और उसके जो विभिन्न घटक होते हैं उसके बारे में स्टडी किया जाता है।
जी। जी। अच्छा।
अब वो जो घटक हैं उनको आप बोल सकते हैं बैंकिंग हो गया, इंश्योरेंस हो गया, ट्रांसपोर्टेशन हो गया, कम्युनिकेशन का हो गया।
जी।
क्योंकि कोई भी वस्तु जो है यदि हम उसको बनाते हैं तो सिर्फ बनाना ही काफ़ी नहीं होता है, उस वस्तु को हमारे ग्राहक तक सही सलामत पहुंचाना सबसे ज़्यादा ज़रूरी पार्ट है।
बिल्कुल। जी। जी। जी।
तो उसमें आपका गोडाउन हो गया, फिर कम्युनिकेशन हो गया, ट्रांसपोर्टेशन हो गया, उस सामान को सही सलामत उस ग्राहक तक पहुंचाना, उसके बीच में जो भी विधाएँ आती हैं ये सब माने कॉमर्स के अंतर्गत ही आती हैं और इन्हीं का अध्ययन इस फील्ड में किया जाता है।
जी। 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 हम्म। जी। जी। तो बहुत ही सरल शब्दों में आपने ये जवाब दिया और बस समझ गए होंगे हमारे दर्शक कि बेसिकली कॉमर्स क्या होता है।
जी।
अच्छा, अब ये जानना चाहते हैं जो बच्चे टेंथ के बाद कॉमर्स लेना चाह रहे हैं तो उनको किन-किन सब्जेक्ट्स को पढ़ना होगा इसमें?
अब जो बच्चे टेंथ में कॉमर्स लेते हैं तो सबसे पहले मैं उनको ये बोलना चाहूँगा कि तीन मुख्य सब्जेक्ट इसमें होते हैं।
जी। जी। जी।
एक होता है हमारा अकाउंटेंसी, दूसरा होता है बिजनेस स्टडीज़ और तीसरा होता है इकोनॉमिक्स।
जी। अच्छा। अच्छा।
ये तीनों ही सब्जेक्ट को उनको मुख्यतः स्टडी करना होता है।
हम्म।
इसके अलावा दो सब्जेक्ट और होते हैं जिसमें कि एक तो इंग्लिश कंपलसरी होता है और पांचवा जो सब्जेक्ट होता है हिंदी या अदर ऑप्शनल सब्जेक्ट के रूप में उनको पढ़ना होगा।
हम्म। बिल्कुल। जी।
मतलब कुल मिला के इनको पाँच विषय का अध्ययन करना पड़ेगा ग्यारहवीं में और वही पाँच विषय का अध्ययन करना पड़ेगा बारहवीं में।
जी। जी। अच्छा। अच्छा, इनमें से सबसे कठिन सब्जेक्ट कौन से हैं और क्या इसके लिए कोचिंग ज़रूरी है?
अच्छा, देखिए, वैसे तो सामान्यतः जो तीन सब्जेक्ट मैंने बताया कि आपको अकाउंट्स पढ़ना पड़ेगा, फिर बिजनेस स्टडीज़ पढ़ना पड़ेगा जिसको कि व्यावसायिक अध्ययन बोलते हैं, और इकोनॉमिक्स अर्थशास्त्र, इसका अध्ययन करना पड़ेगा।
जी। हम्म। जी। बिल्कुल। हाँ, जी। हम्म।
ये तीनों सब्जेक्ट सामान्य सब्जेक्ट हैं, लेकिन फिर भी जो अकाउंटिंग सब्जेक्ट है, अकाउंटेंसी जो सब्जेक्ट है, इस पे आपको बहुत ज़्यादा फोकस करना पड़ेगा।
जी। हम्म, हम्म। जी। अच्छा।
चाहे वो ग्यारहवीं का आपका जो अध्ययन की बात किया जाए अकाउंटेंसी का, या बारहवीं का अध्ययन की बात किया जाए अकाउंटेंसी का, क्योंकि ये ही सब्जेक्ट जो है वो वृहद तौर पे आपको कॉलेज में पढ़ाया जाता है और इसी पे पूरा कॉमर्स का दारोमदार टिका होता है।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। जी। जी। अच्छा।
हम ये नहीं बोल रहे हैं कि बाकी सब्जेक्ट आपको नहीं पढ़ना है, बाकी सब्जेक्ट भी उतने ही इम्पोर्टेंट है, लेकिन थोड़ा सा ये मैथमेटिकल पार्ट इसमें होने के कारण आपको इस पे थोड़ा ज़्यादा ध्यान देना है।
जी, बिल्कुल। अच्छा। अच्छा। अच्छा, जो बच्चे ट्वेल्थ में हैं तो वो किन कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स की तैयारी कर सकते हैं कॉमर्स लेने पे?
जी जी जी, ये ये भी बहुत अच्छा प्रश्न आपने पूछा है।
जी। जी।
मैं बच्चों से बोलना चाहूँगा कि यदि आपने बारहवीं कॉमर्स लिया है और आप कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम के बारे में सोच रहे हैं कि मैं बारहवीं के बाद और क्या करूँ, तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि यदि जो बच्चे विदेशों में जाके और अपनी स्टडीज़ को पूरा करना चाहते हैं तो वो सैट का एग्ज़ाम दे सकते हैं, Scholastic aptitude test.
जी। जी। हम्म। जी। अच्छा, हाँ। Okay.
ये ऐसा टेस्ट होता है जिसके माध्यम से यदि आप इसमें सेलेक्ट हो जाते हैं तो आपको विदेशों में पढ़ने जाने का मौका मिलता है।
हम्म। अच्छा।
बट इसके लिए ज़रूरी ये है कि आपको ग्यारहवीं में ऑप्शनल सब्जेक्ट में मैथमेटिक्स का कंपलसरी होना ज़रूरी है और साथ ही साथ बारहवीं में जो मैथमेटिक्स सब्जेक्ट है वो आपको कंपलसरी ऑप्शनल सब्जेक्ट होना चाहिए।
हम्म। अच्छा। हम्म। अच्छा। अच्छा, तो ये जो आप ये ऑप्शनल सब्जेक्ट आप बोल रहे हैं तो उसमें क्या-क्या चॉइसेस रहती हैं ऑप्शनल सब्जेक्ट में?
ऑप्शनल ऑप्शनल में अभी तो देखिए आपका पीई है, फिज़िकल एजुकेशन है, उसके अलावा कई लोग कंप्यूटर एप्लीकेशन लेते हैं, ये सब ऑप्शनल सब्जेक्ट हैं, ठीक है।
अच्छा, एजुकेशन, जी। जी, जी, जी। अच्छा, हाँ।
इसके अलावा जो कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की बात हम करते हैं तो बच्चे आ, कुछ लोगों को लॉ की पढ़ाई करनी होती है तो क्लैट का एग्ज़ाम दे सकते हैं वो, जिससे कि वो लॉ में चले जाएं।
हम्म। जी, बिल्कुल, जी। हाँ, ओके। अच्छा।
कुछ बच्चे चाहते हैं कि मैं स्पेशलाइज्ड अकाउंटिंग करूं तो उसके लिए उनके पास में सीए का कोर्स है, उसका भी एंट्रेंस एग्ज़ाम होता है बारहवीं के बाद, या बारहवीं में एनरोलमेंट करके और जैसे ही बारहवीं का एग्ज़ाम ख़त्म होता है उसके जून में आप एग्ज़ाम दे सकते हैं उसका।
हम्म। जी। अच्छा। जी। हम्म। अच्छा।
और वैसे ही जिनको कंपनी सेक्रेटरी बनना है तो जिसको कि सीएस बोलते हैं, तो उसमें भी आप चाहें तो बारहवीं करने के बाद तुरंत एनरोल करके और एग्ज़ाम उसमें दिया जा सकता है।
हाँ, सी एस, जी। हम्म, हम्म, बिल्कुल। अच्छा।
इसके अलावा कुछ एग्ज़ाम ऐसे होते हैं जो बारहवीं लेवल के बाद बैंकों द्वारा आयोजित किए जाते हैं, जिसको क्लरिकल सेक्शन बोलते हैं, Clerical exam.
अच्छा। ओके। जी।
तो अलग अलग बैंकिंग संस्थाएँ अपना समय समय पे ऐड दे के एग्ज़ाम लेती हैं, तो उनमें भी बच्चे चाहें तो बहुत अच्छे से अपनी तैयारी करके और उसमें भी आगे बढ़ सकते हैं।
जी। अच्छा। अच्छा, जैसे हम जैसे सी ए, सी एस ये जो अ, हमेशा सुनते रहते हैं चार्टर्ड अकाउंटेंट, तो आजकल तो शायद 12वीं के बाद ही इनका एग्ज़ाम एंट्रेंस एग्ज़ाम हो रहा है।
जी।
तो मान लीजिए बच्चा सिलेक्ट नहीं होता है, तो क्या उसको ड्रॉप लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए?
जी। देखिए, सीए और सीएस के बारे में जो भ्रांतियाँ फैली हुई हैं कॉमर्स में कि सीए सिर्फ बहुत अच्छा पढ़ने वाला मेरिटोरियस बच्चा ही माने उसमें आगे बढ़ सकता है, एवरेज बच्चा नहीं कर सकता।
जी, जी, बिल्कुल, हाँ। हाँ, बिल्कुल। जी। हाँ।
तो मेरा मानना ये है कि ऐसा नहीं है।
जी।
एवरेज बच्चा, कई बार ऐसा देखने में आता है कि एवरेज बच्चा सीए क्लियर कर लेता है और कई बार मेरिटोरियस बच्चे नहीं क्लियर कर पाते हैं।
अच्छा। हुँ। ओके।
तो आ, मेरी यही सलाह है कि आप अपनी तैयारी जो फाउंडेशन कोर्स की है, जो कि तुरंत बारहवीं में एनरोल करने के बाद में दिया जाता है, उसकी तैयारी पे अच्छे से फोकस रखिए कि हमारा चाहे वो सीए फाउंडेशन का कोर्स हो, चाहे वो आपका सीएस फाउंडेशन का कोर्स हो, दोनों में आप अपनी तैयारी जिसमें भी आपको फाइट करना है उसकी तैयारी आप शुरू में ही ऐसा रखिए जिससे कि आप पहले अटेम्प्ट में ही अपना सिलेक्शन करवा लें।
हुँ। हुँ। जी। हुँ। हुँ, हुँ, हुँ। जी। हुँ। हुँ। जी।
क्यों?
बिल्कुल, जी।
तो हमें ड्रॉप लेने की नौबत आएगी नहीं।
आएगी नहीं, हाँ।
और मान लीजिए कभी ऐसा हो जाता है कि हमारी तैयारी उतनी दमदार नहीं थी और हम सेलेक्ट नहीं हो पाए, तो एक बार ड्रॉप लेने में कोई बुराई नहीं है।
बिल्कुल। जी। हुँ।
आप बिल्कुल ड्रॉप लेके और दोबारा आप तैयारी करिए, बिल्कुल हम प्रे करेंगे आपका सिलेक्शन होगा।
बिल्कुल। जी, बिल्कुल। अच्छा ये अ, किस चीज़ पे ज़्यादा फ़ोकस करना चाहिए, यही सीए फाउंडेशन क्लियर करने के लिए या?
जी, सीए फाउंडेशन के लिए तो उनका जो भी सिलेबस है, उस सिलेबस को आपको बहुत गहन अध्ययन करके और चार महीने का उनको टाइम मिलता है एनरोलमेंट के बाद।
जी। जी।
उस एनरोलमेंट के बाद में आप चार महीने पूरे सब्जेक्ट्स पे आप फोकस करिए।
जी।
उनका जो पैटर्न है, जो लास्ट ईयर के पेपर्स हैं, उनके जो भी सिस्टम है, उस सिस्टम से आप तैयारी करते हुए जाइए और उसके बाद आप देखेंगे कि आपका सिलेक्शन हो जाएगा।
हुँ। जी, सिस्टम। बिल्कुल। हाँ।
और इसके चार स्टेजेस हैं।
अच्छा।
देखिए, सीए आपका फाउंडेशन है, जो कि जो बच्चे, ये उन बच्चों के लिए है जो मतलब कि बारहवीं क्लियर कर चुके हैं और तुरंत उसके बाद एग्ज़ाम देना चाहते हैं, तो सीए फाउंडेशन में उनको एग्ज़ाम देना पड़ेगा एनरोल करके।
फाउंडेशन, जी। क्लियर कर चुके हैं। जी। जी।
और यदि जो बच्चे मान लीजिए किसी कारणवश सीए फाउंडेशन नहीं कर पाए और वो अपना बीकॉम कंप्लीट कर लिए हैं, तो ग्रेजुएशन के बाद भी विंडो खुला हुआ है, आप सीए इंटरमीडिएट में आप एनरोलमेंट करके और वहाँ से भी आगे बढ़ सकते हैं।
हुँ। जी। अच्छा, हाँ। ओके। जी।
जब आपका सीए इंटरमीडिएट क्लियर हो जाता है, तब आपको जो एग्ज़ाम है आपका
हुँ।
हम्म।
एग्ज़ाम के पहले, माने फाइनल एग्ज़ाम के पहले एक ढाई साल का आर्टिकलशिप होता है, सीए आर्टिकलशिप।
फाइनल के एग्ज़ाम। अच्छा।
वो किसी सीए के अंडर में रह के आपको उसको पूरा करना होगा।
हम्म।
जिस दिन वो ढाई साल का आर्टिकलशिप आपका ख़त्म हो जाता है, तब आप एलिजिबल हो जाते हैं सीए फाइनल का एग्ज़ाम देने के लिए।
हम्म। जी। अच्छा, ओके।
और वो सीए फाइनल का एग्ज़ाम यदि आपने क्लियर कर लिया तब आपको डिग्री अवार्ड कर दी जाती है, आप सीए बन जाते हैं।
हम्म। बिल्कुल, जी।
तो ये जो चारों स्टेजेस हैं इसमें आपके ऊपर चॉइस है, बच्चों के ऊपर चॉइस है कि ये किस माने स्टेज से उसमें एंटर लेना चाहें।
हाँ। ओके। स्टेज। ओके।
कुल मिला के आप मैं यही बोलना चाहूँगा कि ये पाँच साल का कोर्स है, आपको पाँच साल समय देना होगा, बहुत अच्छे से देना होगा, कठिन अध्ययन करके देना होगा।
अच्छा। देना, जी। जी, बिल्कुल।
और इसी तरीके से सीएस का भी मैं बता देता हूँ।
हाँ।
सीएस जो है, सीएस का फाउंडेशन होता है, सीएस फाउंडेशन और CS executive next level, ये दोनों दो साल का है।
जी। executive, okay. जी।
और तीसरा जो है वो सीएस फाइनल है, सीएस फाइनल, ये तीनों मिला के तीन साल में कंप्लीट हो जाता है।
जी। हम्म।
और इसके बाद आपको सीएस आर्टिकलशिप करना पड़ेगा दो साल का।
दो साल, ओके।
जब आप सीएस आर्टिकलशिप दो साल कंप्लीट कर लेते हैं उसके बाद ही मतलब मान के चलिए कि आपको सीएस की डिग्री अवार्ड होती है और आप कंपनी सेक्रेटरी बन जाते हैं।
जी। फाइन। जी।
ये जितना आसानी से मैं आपको बोल रहा हूँ कि ये होता है, तो बच्चों से मैं यही बोलूँगा कि आप अपने ऊपर विश्वास रखिए, आप अपना लक्ष्य तय करके लक्ष्य पे बिल्कुल नज़र गड़ाए रखिए और जैसा आप चाहेंगे वैसा होगा और आप मेहनत करने से पीछे मत हटिए।
जी। बिल्कुल। जी। जी। अच्छा, अच्छा। तो कार्यक्रम तो हम आगे भी जारी रखेंगे, अभी लेते हैं एक छोटा सा अंतराल।
जी।
छोटे से अंतराल के बाद लोकमंच कार्यक्रम में एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। तो जैसा कि आज हम बात कर रहे हैं कॉमर्स फील्ड के बारे में, तो ब्रेक में जाने से पहले जैसे कि हम डिस्कस कर रहे थे सी ए सी एस के बारे में, अब मैं ये जानना चाहूँगी कि सी ए सी एस इनके अलावा भी और कौन सी प्रोफेशनल फील्ड्स हैं जिसमें कॉमर्स के थ्रू जाया जा सकता है?
जी। जी, सी ए सी एस के अलावा भी और भी बहुत से प्रोफेशनल फील्ड्स हैं जिसमें कि जाया जा सकता है।
जी। जी।
अब जैसे मान लीजिए कोई बच्चा ज़्यादा सुविधा नहीं है उनके पास, उन्होंने अपना बीकॉम किया हुआ है, तो बीकॉम करने के बाद आप बीएड कर लीजिए।
जी। हम्म। अच्छा।
बीएड करने के बाद आप चाहें तो पैरेलल एमकॉम कर लीजिए और नहीं तो आप बीएड करने के बाद टीचिंग, जिसमें कि पीजीटी पोस्ट आपको मिलता है, आप उसमें भी जाके और अपना करियर बना सकते हैं और वो भी काफ़ी रिस्पेक्टेबल जॉब है।
जी। जी, जी। बिल्कुल। बिल्कुल, जी।
और इसके अलावा यदि जो बच्चे चाहते हैं कि हमको बैंकिंग में अपना करियर बनाना है, तो वो बच्चे आईबीपीएस का जो एग्ज़ाम होता है, बैंकों के द्वारा जो ऑर्गेनाइज होता है, ये एग्ज़ाम फाइट करके और आप उसमें बैंक के क्लर्क, पीओ से लेके ब्रांच मैनेजर तक के पोस्ट आपको मिलते हैं।
जी, जी। हुँ। अच्छा।
और इसके अलावा जैसे मैंने बताया कि आपको सीए होता है, सीएस होता है, एक आईसीडब्ल्यूए भी होता है, इंडियन कॉस्ट वर्क अकाउंटिंग, तो वो जो है इसके थ्रू भी आप माने अपना स्टडी पूरा करके और आपको किसी भी कंपनी में हाई प्रोफाइल जॉब मिलता है, जिसमें कि आप ऑडिटर या अकाउंटिंग ऑफिसर के रूप में कार्यरत हो जाते हैं।
हुँ। हुँ। अच्छा। हुँ। जी। जी। अच्छा।
इसके अलावा यदि आप प्रोफेशनल के तौर पे माने लॉ में जाना चाहें तो आप लॉ कर लीजिए, एलएलबी का कोर्स कर लीजिए और एलएलबी के करने के बाद में यदि आप किसी भी कंपनी में जॉब अप्लाई करते हैं तो आप लीगल एडवाइज़र के रूप में वहाँ पे पोस्ट में जा सकते हैं।
जी। हुँ। जी। हुँ। अच्छा।
इसके अलावा कई बच्चे जो हैं आजकल एक नया ट्रेंड देखने में आ रहा है कि आप इंटीरियर डिज़ाइनिंग उस वाले कोर्स में भी आप एनरोल होके और एक प्रोफेशनल के तौर पे इंटीरियर डेकोरेटर का काम कर सकते हैं।
हुँ। हाँ जी, बिल बिल्कुल।
फिर इसके बाद होटल मैनेजमेंट एक एक बहुत उभरता हुआ फील्ड अभी कॉमर्स में आया हुआ है, जो क्योंकि टूरिज़्म का बहुत बड़ा स्कोप और एक उभरता हुआ ये डिपार्टमेंट, ये विधा अभी आ रहा है।
हुँ। जी, जी। डेवलपमेंट, हाँ। जी।
तो इसमें भी बच्चे चाहें तो होटल मैनेजमेंट में जाके और पूरा उसका आ, एक मैनेजमेंट कंप्लीट कोर्स ही होता है, उसमें भी आप जाके और एक प्रोफेशनल बन सकते हैं।
अच्छा। ओके।
इसके अलावा यदि आप और हायर लेवल पे जाना चाहते हैं तो आप अकाउंटिंग में या मैनेजमेंट में या अर्थशास्त्र में, इनमें आप चाहें तो पीएचडी कर सकते हैं।
हुँ। जी। हाँ। बिल्कुल।
मेरे कई कई स्टूडेंट ऐसे हैं जिन्होंने पीएचडी भी किया हुआ है और उनके काफ़ी अच्छे प्लेसमेंट्स हैं, वो विदेशों में अपना काफ़ी अच्छा नाम कमा रहे हैं।
जी। अच्छा। अच्छा, अरे वाह!
तो ये एक बहुत ही अच्छी माने विधा अभी कॉमर्स जो है वो काफ़ी मल्टी डिसिप्लिनरी हो गया है, इसमें एक ही नहीं बहुत सारे फील्ड हैं।
हुँ। जी, जी, बिल्कुल। जी। अच्छा। अच्छा ये तो अभी हमने प्रोफ़ेशनल अ, की बात की कि प्रोफ़ेशनली कैसे उतरा जाए इस फ़ील्ड से। अब अगर मैं 12वीं पे वापस आऊँ <laughs> तो मैं ये जानना चाहूँगी कि 12th बहुत इम्पोर्टेंट है, 12th board भी है, तो उस पे बच्चे कैसे फ़ोकस करें?
अच्छा। जी। हाँ, ट्वेल्थ के बारे में मैं बच्चों से यही बोलना चाहूँगा, सभी छात्रों से कि ये बारहवीं हर आदमी के जीवन में आता है और एक ही बार आता है और आप कोशिश करिए कि एक ही बार आए, है ना?
जी। जी, बिल्कुल। जी। <laughs> बिल्कुल।
तो उसकी तैयारी आपकी ऐसी होनी चाहिए कि आपको कभी मलाल ना रहे।
बिल्कुल, जी।
और वो मलाल कब नहीं रहेगा? जब आप उसकी विधिवत तैयारी करेंगे।
हम्म।
अब उस तैयारी को करने के लिए आपके पास में मुख्यतः कॉमर्स को हम दो भाग में बांट सकते हैं। एक तो हमारे प्राइमरी सब्जेक्ट जिसमें कि इंग्लिश होता है और दूसरा आपका ऑप्शनल सब्जेक्ट जिसमें कि हिंदी या ऑप्शनल जो भी आप एंटरप्रेन्योरशिप ले रहे हैं, कि आप पी ले रहे हैं, कि आप कंप्यूटर एप्लीकेशन ले रहे हैं, कि अप्लाइड मैथमेटिक्स ले रहे हैं, वो एक ऑप्शनल सब्जेक्ट है।
जी। बिल्कुल। ऑप्शनल, जी। हम्म। जी। बिल्कुल। अच्छा।
तो इनकी तैयारी आपको शुरू से करते हुए चलना है।
जी।
कई बार ऐसा हमने देखा है कि बच्चे ऑप्शनल सब्जेक्ट या जो प्राइमरी सब्जेक्ट है उस पे ध्यान नहीं देते, वो आखिरी आखिरी में जैसे एक दो महीना बचा रहता है तब वो सोचते हैं कि हम हिंदी इंग्लिश ऐसा ही है, हम पढ़ लेंगे, तो वो उनके परसेंट को डाउन कर देता है।
हम्म। नहीं देते, जी। जी। बिल्कुल। बिल्कुल सही बात।
जो वो सोचते हैं कि नहीं मुझे 80-90 परसेंट लाना है, तो उसमें कहीं ना कहीं उनको 5-7 परसेंट की हानि होती है और वो अपने लक्ष्य से चूक जाते हैं।
जी। हम्म। अच्छा।
इसके अलावा जो बाकी हमारे मुख्य सब्जेक्ट हैं, जो कि अकाउंटेंसी है, फिर आपका बीएसटी है या इकोनॉमिक्स है, इनको आपको शुरू से ही एक टाइम टेबल बना के आप रोज़ एक घंटा इनका अध्ययन करिए।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। जी।
रोज़ एक घंटा अकाउंट्स पे दीजिए, एक घंटा आप अपना बीएसटी पे दीजिए, एक घंटा इकोनॉमिक्स पे दीजिए, तो मैं समझता हूँ कि आपकी बारहवीं की तैयारी धीरे-धीरे एक ट्रैक पे आनी चालू हो जाएगी।
हम्म। जी। जी। बिल्कुल। अच्छा, ये इकोनॉमिक्स की जैसे आपने बोला, तो इकोनॉमिक्स तो मुझे लगता है कि काफ़ी अच्छा सब्जेक्ट है और स्कोप भी बहुत है, तो उसके बारे में कुछ बताइए।
जी। देखिए, अब इकोनॉमिक्स के बारे में मैं यदि आपको बात करूँ तो इकोनॉमिक्स की तैयारी में बारहवीं के ऊपर फोकस करते हुए मैं आपको बताता हूँ कि इकोनॉमिक्स में दो सब्जेक्ट हैं जिनको कि मैंने 40-40 मार्क्स के दो सब्जेक्ट बच्चों को देना होता है और वो एक ही पेपर 80 नंबर के पेपर में वो आता है।
जी, बिल्कुल। हम्म। ओके, हाँ। जी।
तो इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट 40 मार्क का होता है और आपका दूसरा जो मैक्रो इकोनॉमिक्स है ये 40 मार्क का होता है।
हम्म। ओके।
तो मैक्रो इकोनॉमिक्स में नेशनल इनकम वाला पार्ट है और कुछ चैप्टर्स ऐसे हैं डिमांड सप्लाई और इक्विलिब्रियम वाले जो चैप्टर्स हैं उनमें कुछ छोटे-छोटे न्यूमेरिकल्स होते हैं।
हम्म। ओके। अच्छा।
तो वो जो न्यूमेरिकल्स हैं उन न्यूमेरिकल को आप शुरू से ही चार चार पाँच पाँच हर दिन हल करिए।
जी। जी।
जैसे हम खाना रोज़ खाते हैं वैसे ही हमें आ, उन चीज़ों को हर, मैं ज़्यादा नहीं बोल रहा हूँ आपको, बच्चों से मेरी गुजारिश है कि आप ज़्यादा नहीं, कम से कम रोज़ पाँच न्यूमेरिकल करें।
बिल्कुल। हम्म, हम्म। हम्म। जी, बिल्कुल।
दो नेशनल इनकम के ले लें और दो तीन अदर ले लें, रोज़ पाँच न्यूमेरिकल आप करते जाएं और साथ में जो बाकी चैप्टर्स हैं उनका चैप्टर वाइज शुरू से एक एक चैप्टर आप अध्ययन करें, गहन अध्ययन करें।
हम्म। जी। बिल्कुल।
जी।
और उसके बाद उसके शॉर्ट नोट्स बनाएं।
हम्म हम्म।
नोट्स बहुत ज़्यादा लेंदी मत बनाइए, शॉर्ट नोट्स बनाइए और उस उन नोट्स का बना के उसको हमको रखना नहीं है, समय समय पे उसको रिवाइज़ करते रहना है।
जी। जी। रिवाइज़, बिल्कुल।
तो ऐसे आपका एक एक चैप्टर आगे बढ़ते भी जाएगा और साथ ही साथ में आपका तैयारी भी होते जाएगा।
जी। बिल्कुल।
इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट जो दूसरा सब्जेक्ट है इकोनॉमिक्स के अंदर, ये प्योरली थ्योरेटिकल पार्ट है।
हम्म। जी। हम्म।
इसकी थ्योरी आप जैसे मैंने बताया सिलसिलेवार नोट्स बनाते जाइए और इसके बाद इसको आप अध्ययन करते चले जाएंगे तो बहुत अच्छे से आपकी तैयारी हो जाएगी।
जी। हम्म।
और साथ ही साथ जो पीछे एक्सरसाइज के क्वेश्चंस होते हैं हर चैप्टर के बाद, जिसमें ऑब्जेक्टिव्स होते हैं आपके, फिर जो मैच द फॉलोइंग है, चूज़ और जो आजकल एसर्शन रीज़न बेस्ड क्वेश्चंस हैं, इन सब चीज़ों को आप चैप्टर वाइज सॉल्व करते जाइए तो मैं समझता हूँ कि आपकी तैयारी इकोनॉमिक्स में बहुत अच्छी रहेगी और आपको बहुत अच्छे नंबर मिलेंगे।
जी। हम्म। हम्म हम्म। जी। जी। हम्म, बिल्कुल। जी। हम्म। अच्छा, अरे वाह! तो अच्छा, मैं ये जानना चाह रही हूँ कि कुछ केस स्टडी के बारे में अभी हम सुन रहे हैं कि आजकल क्वेश्चंस उससे रिलेटेड भी आते हैं, तो वो बेसिकली क्या है?
जी। हाँ, ये केस स्टडी जो था इसका इंट्रोडक्शन हुआ था बिजनेस स्टडीज़ में।
अच्छा, बिजनेस स्टडीज़, ओके।
हाँ, बिजनेस स्टडीज़ में केस स्टडी का इंट्रोडक्शन हुआ था जो कि अभी इकोनॉमिक्स में भी आ गया है।
जी, अच्छा।
तो ये जब शुरू में आज से तीन चार साल पहले जब ये केस स्टडी आया था तो बच्चों को इसको सॉल्व करने में बहुत कठिनाई होती थी क्योंकि उनको बहुत ज़्यादा आइडिया नहीं होता था।
हम्म। जी। अच्छा।
तो मैं केस स्टडी के बारे में ये बताना चाहूँगा कि आप जैसा फर्स्ट चैप्टर आपने बीएसटी का पढ़ा तो आपने अपना इम्पोर्टेंट पॉइंट्स नोट कर लिया, शॉर्ट नोट्स बना लिया उसका आपने।
ओके। जी। हम्म। बिल्कुल।
फिर आप जिस जिस भी बुक को फॉलो करें, आजकल जो भी मार्केट में बुक्स हैं, मैं बुक्स का नाम नहीं बोलूँगा, बहुत सारे बुक्स हैं, आप दो तीन अच्छे राइटर्स के बुक्स ले लीजिए और उसमें हर चैप्टर के पीछे कम से कम बीस बीस पच्चीस पच्चीस केस स्टडी के क्वेश्चंस दिए हुए हैं, उसको आप सॉल्व करिए।
हम्म। जी। जी। हम्म। अच्छा।
हर चैप्टर के बाद वो केस स्टडी के क्वेश्चंस आपको सॉल्व करना है, बेशक उसमें एक दो दिन जाए, आप उस टाइम को दीजिए।
ओके। हम्म। बिल्कुल। अच्छा।
और आप जब वो धीरे धीरे सॉल्व करने लग, लगेंगे तो आप देखेंगे कि उसके अंदर जो भी प्रिंसिपल्स या जो वो पूछना चाह रहे हैं वो आपको धीरे धीरे समझ में आने लगेगा।
हम्म। हम्म। जी।
और केस स्टडी ये एक तरीके से अनसीन पैसेज टाइप का है।
अच्छा, हाँ, हाँ।
आप इंग्लिश में अनसीन पैसेजेस वगैरह आपने पढ़े हुए हैं तो ये बिल्कुल उसी पैटर्न पे है।
इंग्लिश में, जी बिल्कुल, हाँ।
बस ये है कि वहाँ हमें क्वेश्चंस के आंसर उस पैसेज पे देना होता था, यहाँ पे ये अंतर है कि उसके अंदर जो प्रिंसिपल्स हैं या जो कंडीशंस वो पूछते हैं उस कंडीशन को हमें पकड़ना होता है।
ओके। जी। हम्म। अच्छा।
तो वो केस स्टडी वाला पार्ट बहुत अच्छे से आप सॉल्व कर सकते हैं और ये हर चैप्टर में आपको करते हुए चैप्टर के अंत तक जाना है।
जी।
इसके अलावा एक चीज़ और आपको बताऊंगा मैं कि पिछले सालों के जो अनसॉल्व पेपर्स हैं, आजकल तो अनसॉल्व के साथ साथ सॉल्व पेपर्स भी आते हैं, तो वो सॉल्व पेपर्स आप जब मार्केट से लेके और उस चैप्टर के साथ साथ आजकल चैप्टर वाइज भी सॉल्व पेपर आते हैं, तो आप साथ ही साथ उस चैप्टर के सॉल्व पेपर्स चैप्टर वाइज जो आ रहे हैं उसको भी सॉल्व करते जाएं, तो आपको पता चलेगा कि माने बोर्ड एग्ज़ाम में किस पैटर्न में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और आप काफ़ी कंफर्टेबल हो जाएंगे।
हम्म। बिल्कुल, जी। जी, जी। हम्म। अच्छा। जी। हम्म। जी, बिल्कुल। हम्म।
आपको माने पता ही नहीं चलेगा कि कब मेरी तैयारी हो गई और मैंने बोर्ड एग्ज़ाम मेरा आया और मैंने दे दिया और मुझे सफलता मिल गई।
हम्म। दे रहे हैं। जी, बिल्कुल। अच्छा, ऐसे ही हमने अकाउंट्स के बारे में सुना है कि अ, जब कॉमर्स ले लेते हैं तो बच्चे ज़्यादातर अकाउंट्स पे ही फोकस करते हैं, तो इसके बारे में कुछ बताइए।
अच्छा, अब अकाउंट्स कई लोग के लिए तो ये बहुत हॉरिबल हो जाता है, ऐसा मैंने बोलते हैं, मुझे तो आज तक नहीं लगा है।
जी।
हो सकता है कि I am in teaching field so I am having that, but it's okay, no problem.
जी, जी। हाँ।
मैं अकाउंटेंसी के बारे में आपको बता दूं कि ये बहुत ही गलत मान्यता या छात्रों के बीच में ये गलत कॉन्सेप्ट फिट हुआ पड़ा है जो पहले से आ रहा है, है ना, कि अकाउंट्स बहुत टफ होता है।
जी। जी। हाँ, बिल्कुल, बिल्कुल। जी, जी।
अकाउंट्स टफ नहीं होता है, अकाउंट्स एक टेक्निकल सब्जेक्ट है।
ओके।
ये सब्जेक्ट टेक्निकल है, आपको इसको स्टेप बाय स्टेप आपको तैयारी करना है।
जी।
यदि मैं ग्यारहवीं के अकाउंट्स पे बताऊं तो आपको पहले टर्मिनोलॉजी बहुत अच्छे से याद करना है, फिर आपको जर्नल एंट्री के कॉन्सेप्ट्स अच्छे से क्लियर रखने हैं, फिर आपको लेजरिंग करना अच्छे से आना चाहिए, फिर आप ट्रायल बैलेंस कैसे बनाते हैं ये आप अच्छे से फोकस करते हैं।
हम्म। जी। हम्म। जी। जी। बिल्कुल।
तो इन तीनों के बेस पे ही जो ट्रायल बैलेंस होता है इसके बेस पे हम फाइनल अकाउंट्स बनाते हैं।
अरे! जी।
अब यदि आपका फाइनल अकाउंट का कॉन्सेप्ट चाहे वो विथ एडजस्टमेंट हो या विदाउट एडजस्टमेंट हो, यदि वो पूरा हो जाता है तो वो बहुत आसानी से आपको 11th का अकाउंट्स जो है वो क्लियर हो जाता है, क्योंकि असली अकाउंटिंग ये है।
हम्म। जी। जी।
साथ में बैंक रिकॉन्सिलेशन स्टेटमेंट है, बिल्स ऑफ एक्सचेंज है, डेप्रिसिएशन है, और भी जो दूसरे चैप्टर्स हैं उनका भी आपको। हाँ, एक चीज़ और आप करेंगे कि रोज़ मतलब 10 क्वेश्चन आपको प्रैक्टिस करना है एक घंटे में।
अच्छा। जी।
मैं बार-बार बच्चों से यही फोकस कर रहा हूँ, यही मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि जैसे हम खाना तीनों टाइम दोनों टाइम रोज़ खाते हैं, तो बेटा आपको अकाउंट्स भी रोज़ एक घंटा प्रैक्टिस करना है और एक घंटे में 10 क्वेश्चन आप कोशिश करिए कि वो 10 क्वेश्चन हल हो हमसे।
जी। ओके। जी।
हो सकता है आपको शुरू में थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लगे, लेकिन आप चैप्टर वाइज जब 10-10 क्वेश्चन सॉल्व करना चालू कर देंगे तो आपके लिए अकाउंटेंसी एक खेल बन जाएगा।
जी।
और बारहवीं के बारे में यदि मैं बताऊं तो बारहवीं का जो अकाउंटिंग है, ये अकाउंटिंग में आप सबसे पहले तो ये करिए कि जो भी आपका सिलेबस है, जो पढ़ाया जा रहा है आपको, आपके स्कूल के टीचर्स जो जिस पैटर्न में पढ़ा रहे हैं, आप स्कूल के टीचिंग पे सवाल मत उठाइए।
जी। हम्म। जी। हम्म। जी, बिल्कुल।
आप इधर उधर ट्यूशन कोचिंग, जैसा आपने पूछा था कि क्या कोचिंग में जाना चाहिए, तो मैं आपको ये बोलता हूँ कि यदि आप स्कूल के टीचरों पे भरोसा करें, उनके अनुसार जो भी पैटर्न पे स्टेप बाय स्टेप पढ़ाई कराई जा रही है, आप उन पे विश्वास करते हुए उनका कहना मानें और और स्टेप बाय स्टेप आप होमवर्क करते जाएं तो आप पाएंगे कि आपको स्कूल के टीचर्स जो पढ़ा रहे हैं वो काफ़ी अनुभवी होते हैं।
जी, जी, जी। जी। हम्म। हम्म। जी। बिल्कुल, इसमें तो हाँ। जी। बिल्कुल, बिल्कुल।
और प्रॉब्लम वहाँ पे खड़ी होती है कि जब हम स्कूल में कुछ और चल रहा होता है, हम कोचिंग ज्वाइन कर लेते हैं, कोचिंग में कुछ और चल रहा होता है, तभी समस्या आती है।
हम्म। जी। तो ये आपने बहुत अच्छी बात कही कि भाई स्कूल पे पढ़ाई पे आप लोग ध्यान दें सब बच्चे, तो आपको कोचिंग की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। और आज आपने हमें बहुत ही अच्छी जानकारियों से अवगत कराया सर। अ, इस कॉमर्स से रिलेटेड मुझे लगता है कि जितनी जानकारियाँ थी आपने बहुत अच्छे से समझाई, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो दर्शकों, अपने अगले अंक में कुछ अच्छी और नई जानकारियों के साथ फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए नमस्कार।